दावेदारी हर व्यक्ति की अपने हिसाब से है, हमारी भी दावेदारी है। उस समय ये कांग्रेस का गढ़ था और हमने, मैंने और उन्होंने मिलकर, क्योंकि उस समय महिलाएं बहुत कम निकलती थी, पहली महिला मैं ऐसी थी जो मैंने चुनाव प्रचार शुरू किया था।
उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में अब कुछ ही समय बचा है, ऐसे में भारतीय जनता पार्टी की क्या कुछ तैयारियां हैं वो जानने के लिए हम आए हैं लखनऊ की महापौर Sanyukta Bhatia जी के पास। मैम, एनबीटी ऑनलाइन में बहुत बहुत स्वागत है।
जी धन्यवाद आपका।
मैम, लगातार देख रहे हैं कि आप डोर टू डोर कैंपेनिंग भी कर रही हैं और भारतीय जनता पार्टी की और क्या कुछ तैयारियां हैं?
भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से चुनाव में उतर चुकी है, पूरी तरह से तैयार है। अपना डोर टू डोर हमारा प्रचार चल रहा है और एक गाइडलाइन जो दी गई है चुनाव आयोग के द्वारा, उस गाइडलाइन के अनुसार हम लोग अपना कार्य कर रहे हैं। गाइडलाइन में कहा गया कि पाँच पाँच की टोली बनाकर कार्य करना है, तो हमारी पाँच पाँच की टोली बनकर डोर टू डोर भी जा रही है। अभी हम एक कैंपेन से ही लौट रहे हैं, चौराहे पे दो दो दिवसीय कार्यक्रम चल रहा है जिसमें हम प्ले कार्ड लेकर शांतिपूर्ण ढंग से पाँच पाँच की टोली बनाकर हर उस चौराहे पर खड़े होकर अपने अपनी तरफ से योगी सरकार को दोबारा बनाने की अपील कर रहे हैं।
मैम, इस कैंपेनिंग में देखा जा रहा है कि महिलाओं को भी आगे किया गया है, वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस भी महिलाओं को लेकर बेहद सजग है। घोषणा पत्र महिलाओं के लिए अलग तैयार किया गया है, तो क्या कुछ बीजेपी पर इसका असर देखने को मिलेगा?
बीजेपी की सरकार जब जब रही है हमेशा से महिलाओं की चिंता की है। महिलाओं को का जितना सम्मान भारतीय जनता पार्टी में है उतना सम्मान मुझे लगता कहीं भी नहीं है। और महिलाओं को आगे करने की बात अगर आप कर रहे हैं तो महिलाओं को आगे करने में इन पिछली बार आपने पाँच वर्ष में आपने देखा कि माननीय योगी जी ने महिलाओं को आगे करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी है, माननीय मोदी जी ने कोई कसर नहीं छोड़ी है। जितनी भी योजनाएं दी गई हैं उसमें बहुत सारी इतनी योजनाएं जो दी गई हैं उसमें अंतिम पायदान पर खड़े व्यक्ति को आगे लाने का प्रयास है, लेकिन उसमें महिलाओं में बहुत, महिलाओं के लिए बहुत सारी योजनाएं हैं। महिलाओं की अगर बात की जाए तो भ्रूण हत्या होती थी, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम के माध्यम से एक बेटी को बचाने का काम, भ्रूण हत्या को रोकने का काम, बेटी को बचाने का काम, बेटी पैदा हो और फिर बेटी बेटी का पालन पोषण ठीक से हो, बेटी पढ़े लिखे, फिर उसकी हायर एजुकेशन, उसकी अच्छी सी एजुकेशन हो, उसके लिए एक योजना बनी है। और फिर उसकी शादी अगर करना चाहते हैं माँ बाप तो शादी की भी योजनाएं सरकार के द्वारा की गई हैं। तो बेटी अप, और दूसरी बात, बेटी अपने आप को, महिलाएं अपने आप को सुरक्षित महसूस कर रही हैं, तो इससे बढ़कर महिलाओं के लिए और क्या हो सकता है।
मैम, एक नाम इन दिनों काफ़ी चर्चा में है, वो है मुलायम सिंह यादव की छोटी बहू Aparna Yadav. आज उनसे मुलाकात भी हुई, आपके साथ वो कैंपेनिंग भी कर रही थी, तो वो बीजेपी में शामिल हो गई हैं और सपा ये कह रही है कि बीजेपी में जाने से उनका किसी भी तरह से फ़ायदा नहीं होगा क्योंकि वो सिर्फ एक वोट बैंक है, ना कि उनके साथ कोई जनाधार है। तो इसको आप कैसे देखती?
महिला बीजेपी में महिलाओं का सम्मान है, जो हमारे यहाँ आया उसका सम्मान है। और वोट बैंक की बात की जाए वो तो आने वाला समय ही बताएगा, लेकिन महिला महिला होने के नाते से उन्होंने बीजेपी ज्वाइन किया और महिला होने के नाते से मैं उनके साथ हूँ।
मैम, एक और अंतिम सवाल मेरा ये है कि कैंट विधानसभा सीट को लेकर काफ़ी असमंजस है, लोगों में चर्चाएं हैं कि दिनेश शर्मा जी इस पे दावेदारी कर रहे हैं और सुरेश तिवारी जी दावेदारी कर रहे हैं, और आपकी तरफ से भी चर्चाएं हो रही हैं कि आप लोग भी इस सीट पर दावेदारी कर रही हैं, तो इस पर जरा कुछ साफ कर देती।
दावेदारी हर व्यक्ति की अपने हिसाब से है, हमारी भी दावेदारी है क्योंकि हमने इस सीट को जब हम भारतीय भारतीय जनता पार्टी की सीट पर हमारे पति सतीश भाटिया जी चुनाव लड़े थे और उस समय ये कांग्रेस का गढ़ था और हमने मैंने और उन्होंने मिलकर, क्योंकि उस समय महिलाएं बहुत कम निकलती थी, पहली महिला मैं ऐसी थी जो मैंने चुनाव प्रचार शुरू किया था, मेरे साथ यहाँ से बहुत सारी महिलाएं निकली थी और उस समय कैंट सीट सीट को आगे बढ़ाने का काम हर बार तीन बार चुनाव हुए, बहुत जल्दी जल्दी चुनाव हुए थे, हर चुनाव में बढ़कर वोट भाटिया जी को बढ़कर वोट मिले और कांग्रेस के गढ़ को तोड़कर भाजपा का गढ़ बनाया। और चूंकि उस पर मेरी दावेदारी उस समय भी बनती थी, लेकिन जीती हुई सीट पर विचार नहीं किया जाएगा, इस उस पर मुझे टिकट नहीं मिला था और पार्टी ने मुझे उसके बदले में फिर मेयर का टिकट दिया, मैंने चुनाव लड़ा और आज भी इस क्षेत्र में जितना काम जितना काम हमने किया, इसलिए मेरी भी दावेदारी, हमारे परिवार की भी दावेदारी बनती है। और अन्य लोग भी, क्योंकि बीजेपी में हर व्यक्ति कहीं ना, चाहे वो एक कार्यकर्ता हो या हर एक की दावेदारी का उसको अधिकार है, कोई भी अपनी दावेदारी कर सकता है। पार्टी का निर्णय होगा, जो भी पार्टी जिसको भी टिकट देगी हम उसको जिता कर लाएंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये Sanyukta Bhatia जी हैं जिनका साफ तौर पर कहना है कि आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी की पूरी तैयारियां हैं। वहीं लखनऊ की कैंट विधानसभा सीट को लेकर इन्होंने कहा कि हर व्यक्ति की दावेदारी है, इस जीत को किस तरह से देखा जाएगा यह आने वाला समय ही बताएगा। लखनऊ से एनबीटी ऑनलाइन के लिए संदीप तिवारी।